armaan malik की पहली पत्नी payal malik बेचारी malik फैमिली के लिए कितना कुछ करती हैं, घर की सारी जिम्मेदारियां उठाती हैं या फिर कृतिका और अरमान को एक साथ बर्दाश्त करने का काम भी करती है। पायल अपनी गृहस्थी के लिए सब कुछ करती है। payal malik ने तो कृतिका के बिग बॉस 18 में जाने का झूठ भी बोल दिया। जी हाँ, क्योंकि कृतिका को सोशल मीडिया पर काफ़ी नफरत यानी कि हेट का सामना करना पड़ रहा है, इसीलिए पायल ने कृतिका के बिग बॉस 18 में जाने का झूठ बोला ताकि उनकी इमेज में थोड़ा बहुत सुधार हो सके। लेकिन दूसरी तरफ पायल को क्या मिलता है? सिर्फ और सिर्फ इग्नोरेंस। सोशल मीडिया पर एक छोटी सी क्लिप वायरल हो रही है। ये क्लिप बिग बॉस की खत्म हो जाने के बाद की है। दरअसल क्लिप में साफ नज़र आ रहा है कि कैसे फिनाले के बाद पायल अरमान से बात करती हैं, लेकिन अरमान फ़ोन में लगे रहते हैं और पायल को कर देते हैं इग्नोर। ये आप हमारी इस रिपोर्ट में देख रहे हैं कि वेल कैसे अरमान पायल की बात को सुन ही नहीं रहे हैं। वैसे भी कहा जाता है कि जब आपको किसी से पहला प्यार हो और उसके बाद फिर दूसरी बार प्यार हो तो पहले प्यार की कोई अहमियत होती ही नहीं है। फिलहाल payal malik सिर्फ और सिर्फ अरमान की मजबूरी बन चुकी है, लेकिन इस बात को मानने को पायल तैयार है ही नहीं कि payal malik जो कि malik फैमिली की बैकबोन बनी हुई फिर रही है, लेकिन उसे बदले में सिर्फ और सिर्फ नफरत ही मिल रही है, चाहे फिर वो उनके फैंस दें चाहे घर वाले दें। पायल की कोई भी वैल्यू नहीं है, ना कोई घर में इज्जत है। फिलहाल पायल जो कि अरमान की लीगल वाइफ है, जबकि कृतिका अरमान की दूसरी वाइफ है। अरमान ने खुद बिग बॉस में कहा है कि मैं इस रिश्ते को क्या नाम दूं, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिनके कोई नाम नहीं होते। खुद अरमान कृतिका को वाइफ बोलने से बचते हैं, लेकिन फिर भी पायल को इग्नोर करती नज़र ही आ जाते हैं।